हकीम जी की भाषा से, उनकी पर्सनैलिटी से, उनके स्वभाव से ऐसा लगा कि ये फ्रॉड नहीं बोल सकते हैं, गलत नहीं बोल सकते हैं इस एज पर। पूरा हमें विश्वास, जितना हम भगवान पे भरोसा करते हैं उतना ही हकीम जी पे करते हैं।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे बेहद खास कार्यक्रम में। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, लखनऊ में आज हम पहुंचे हैं अपने एक और दर्शक के घर। जी हां, मैं बात कर रही हूं गिरीश चंद दुबे जी की। उन्होंने अपने घर हमें आमंत्रित किया है और हम बहुत ही इस हर्ष के साथ कह सकते हैं कि जो पेशेंट हकीम साहब से जुड़े हुए हैं, कितना उनको फ़ायदा मिल रहा है, कौन-कौन से नुस्खे वो हकीम साहब के अपनाते हैं, ये हम उन्हीं की ज़बानी उनके घर जानने पहुँचे हैं। तो ज़्यादा उनके बारे में मैं आपको यहाँ पे नहीं बताऊँगी क्योंकि खुद हम जानेंगे कि हकीम साहब से वो कब से जुड़े हुए हैं और कितना उनको लाभ मिल रहा है। लेकिन उससे पहले आप सभी से कहना चाहूँगी कि मिलकर उनका स्वागत करते हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका। सर, आपकी उम्र कितनी है, आपके घर में कौन-कौन है?
68 उम्र है हमारी और बाकी दो बच्चे हमारे, दो लड़के हैं, एक बेटी है, बेटी की शादी हो गई, बड़े बेटे की शादी हो गई, बहू है एक, उसके बेटी है और पत्नी है।
जी। ठीक है। आप क्या करते हैं सर?
मैं ग्राउंड वाटर में इंजीनियर था, रिटायर हो गया हूँ। आठ साल हो गए हमको रिटायर हो गए।
हम्म, हम्म, हम्म। हकीम साहब से कैसे जुड़े?
हकीम साहब से ये जो कोरोना पीरियड था तो इसमें जो है उनका कार्यक्रम मैं देखता था, पर डे देखता था, चार चार पाँच पाँच घंटे देखता था। तो हकीम साहब से हम प्रभावित हुए, उनकी पर्सनैलिटी और उनका बताने का ढंग और थोड़ा सा Unani पर जो है भरोसा भी करते थे हम। तो उनके कहने के हिसाब से 24 जुलाई 2021 से हमने गोंद सिया लेना शुरू किया। हमारे सीधे पैर में ज़्यादा दर्द है, बाएं हाथ बाएं पैर में जो है उससे कम दर्द है। कमर में दर्द बहुत था, लेकिन वो ये गोंद सिया लेने से तीन चार महीने में सेंटर वाला ख़त्म हो गया, साइड से भी है। अब जो है एक जड़ी बूटी और जो बताते हैं डॉक्टर साहब ने बताई तो उसको मंगाया है, फ़िलहाल अभी उसको कूटा नहीं है, उसको पीस कर शुरू करेंगे। डॉक्टर साहब ने बताया कि गोंद सिया में ही मिला लेना और आधा चम्मच सुबह और शाम गुनगुने पानी से लेना, तो उसको शुरू करेंगे, देखते हैं क्या होता है।
हकीम साहब के नुस्खे तो आप अपनाते हैं, हकीम साहब की कोई एक्सरसाइज भी सर आपको पता है जो?
जी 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 एक्सरसाइज वही जो है गर्दन घुमाने वाली मैं डेली करता था, इधर दो महीने से बंद कर दिया, कुछ दिक्कत थी हमको।
जी। जी।
अब मैडम के आने से पहले, आपके आने से पहले सोचा कि कल से शुरू करेंगे, लेकिन जो है ये हमारा सौभाग्य है कि आप लोग आए। हकीम जी पे हम बहुत भरोसा, करते हैं।
तो हकीम साहब की दवाइयाँ आपने और लोगों तक भी बताई हैं?
बहुत लोगों को बताई और काफ़ी लोग यहीं लखनऊ में ले रहे हैं, हमारे दाएं बाएं, वो भी अपना लगे हुए हैं, भरोसा है उनको कि हमें लाभ होगा। अब ठीक तो नहीं हो सकते हैं, ये तो हर आदमी जानता है, 68 की हमारी उम्र है, और भी लोग हैं वो 70 साल के हैं, लेकिन चल फिर रहे हैं।
जी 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 जी।
और सबसे बड़ी बात है कि भरोसा है हकीम जी पे, मेन चीज़ ये है। हमारा हार्ट का इलाज चल रहा है नोएडा से, एलोपैथिक तो ज़्यादा हम दवाइयों के चक्कर में नहीं रहते हैं, एलोपैथिक और लेते भी नहीं हैं। हार्ट के अलावा कोई एलोपैथिक दवाई नहीं लेता हूँ। और अब जो है कल से फिर शुरू करेंगे, एक्सरसाइज बंद किए थे तो उसको शुरू करेंगे।
सर, भरोसा करना बड़ा मुश्किल हो जाता है, चाहे हम कोई भी उपचार क्यों ना अपना रहे हों, क्योंकि बहुत सारे ट्रीटमेंट हैं। देखिए, आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि इस दवा, इस दर्द के लिए ये दवा है, उस दर्द के लिए ये दवा है। तो हकीम साहब का प्रोग्राम जब आपने देखा तो आप उनकी किस बात से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए कि मुझे यकीन है कि मैं एक दिन ठीक हो सकता हूँ?
अब ये तो हमारे दिल में ऐसा आया, हकीम जी की मतलब उनकी भाषा से, उनकी पर्सनैलिटी से, उनके स्वभाव से ऐसा लगा कि ये फ्रॉड नहीं बोल सकते हैं, गलत नहीं बोल सकते हैं इस एज पर।
हम्म।
तो हम तो भरोसा करने वाले आदमी हैं, वो भरोसा कर रहे हैं, पूरा हमें विश्वास, जितना हम भगवान पे भरोसा करते हैं उतना ही हकीम जी पे करते हैं।
बहुत बड़ी बात कही आपने सर। आ, तो आपका ये इंटरव्यू हकीम साहब सबसे पहले देखेंगे, आप उनको कुछ कहना चाहेंगे, कोई अपने मन की बात?
हम तो यही कहेंगे कि हकीम जी ऐसे ही हर किसी को दवाइयाँ बताते रहें, टीवी पे आते रहें, सभी लोग देखते हैं, और भगवान उनको लंबी उम्र, भगवान और उनको बराबर हमने तोल दिया,
बहुत बड़ी बात है सर।
दूसरा रूप मान लिया हमने।
हम्म। तो आज आपने बात भी की उनसे, और इतने वक्त से आप देख रहे हैं कोरोना को बीते हुए भी वक्त हो गया है, और कभी आपने फ़ोन भी ट्राई किया कि हकीम साहब से?
जी बहुत बार, बहुत बार,
बहुत बार। हम्म।
लेकिन जब हमारी बात नहीं हो पाई, उन्होंने कहा करा देंगे, ऐसे किससे किससे बात हो जाए, ये है वो है, आप लिए आपकी एप्लीकेशन वहाँ तक हम पहुँचा देंगे, लेकिन नहीं। हमने ये आप जगह बता दो, मिलते कहाँ? हम तो जाते हैं हर छः महीने में जाते हैं दिल्ली। सिरका नहीं कंटिन्यू लिया, दो ढक्कन लेते थे हम गुनगुने पानी में।
आराम मिलता था सिरका पीने से?
हाँ, पेट में
मिलता था, पेट में आराम मिलता था। तो अगर आप, कौन सा सिरका है सर?
गैस नहीं बनी जब तक लिया हमने। जैतून का
जैतून का सिरका। तो अभी भी आप ले लेते हैं पेट के लिए?
नहीं, अब शुरू बताया नहीं, कल से सब चीज़ शुरू करेंगे।
अच्छा, कल से शुरू करेंगे एक बार फिर से। सर बहुत जी।
ये सिरका बहुत अच्छी चीज़ है, ये हमारी पत्नी डेली लेती है, साल भर हो गई।
अच्छा अच्छा जी जी।
सर बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके और हमारी पूरी टीम की तरफ से बस यही शुभकामनाएं हैं कि आप बहुत जल्दी बहुत बेहतर हो जाएं और जब दोबारा आपसे हम मिलने आए तो आपके ही मुंह से हम ये सुन पाएँ कि अब मैं बहुत अच्छा हो गया हूँ, बहुत बेहतर हो गया हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ जुड़ने के लिए।
अब तो हम वैसे भी ठीक हो जाएंगे।
तो दर्शकों, आप सभी ने सुना अभी गिरीश जी को, जो लखनऊ के कृष्णा नगर में रहते हैं। उम्मीद है उनके मन में, विश्वास है उनके मन में कि वो हकीम साहब से जुड़े हुए हैं और वो बहुत अच्छे, बहुत बेहतर एक दिन ज़रूर हो जाएंगे। और हमारी पूरी टीम की तरफ से उनको ये शुभकामनाएं हैं कि वो खुद एक बार दोबारा हमें ये बताएंगे कि अब मैं हंड्रेड परसेंट ठीक हो गया हूँ, क्योंकि लगातार जिस तरह से वो हकीम साहब से जुड़े हुए हैं, हकीम साहब के नुस्खे अपनाते हैं, दवाइयाँ खाते हैं, तो वो उम्मीद उनमें कैसे आई है? कहीं ना कहीं उन्हें अपने शरीर में वो सुफुर्ती दिखी है, वो आराम दिखा है कि हाँ मैं एक दिन ठीक हो सकता हूँ। तो यही विश्वास आप लोग भी अपने ऊपर रख सकते हैं, आप लोग भी अपना ख्याल खुद रख सकते हैं। आपके चेहरे की मुस्कान हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और एक बार फिर से आप सभी से कहना चाहूँगी दर्शकों, आप लोग भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं, SehatAurZindagi परिवार का एक हिस्सा बन सकते हैं। तो आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।